हो गया? करने वाले योगेंद्र सर, CGPSC और CG व्यापम के अंतरगत होने वाले सभी एक्जाम्स की तयारी कराएं तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेज आफ टू बी दे बेस्ट लन फ्रॉम दे बेस्ट सब्जेक्ट वाइस होगा तो साइन्स वाले मैस्स और साइन्स हल करेंगे बाकी लोग सोशल हल करेंगे चलिए आज का अपना टॉपिक है वन्सक अनुकुरम इवं वातावरन ये टॉपिक इसलिए भी इंपोर्टेंट है क्योंकि इसका प्रत्यक चुरूप से क्या है मानौ विकास पर बाल विकास पर प्रभाव पढ़ता है अपने पढ़े हैं विकास करिया करके ही क्या होता है बालक का विकास होता है तो ये topic अपने लिए important है इसको देखते हैं बढ़िया-बढ़िया question है इस पर ठीक है वंसा नुक्रम एवं वात वरण पहला है जन्मजात वैक्तिक गुणों का योग-फल है जन्मजात वैक्तिक गुणों का योग-फल है इसको question को समझते हैं आपको जो जन्मजात गुण मि से हां से मिलते हैं मोज्चे लिए मीज्ए में तो जो चीज आपको जन्मजात मिलती है वो आपके वंस से मिलती है जो जिंसे आप पैदा हुए हो ना, उनसे मिलती है, उनके जीन से मिलती है, तो जन्मजाद बोल रहा है ना, जन्मजाद, व्ैक्तिक गुनों का योगफल क्या होगा भई? वन्सानुकराम होगा, ठिक है? अगर अंताक्रिया करके बोलता, तो किसका होथा? वातावररन का होथा, वातावरण से सीखते भी है अपन ठीक है तो इसका option होगा वनसानुकराम चलिए एक कक्छा में व्यक्तिक विभिषिन्द्थाउं का छेत्र हो सकता है इसमें बोल रहे है कि व्यक्तिक विभिषिन्द्था किस किस सीज में होती है देखे हर आदमी ।a है अना कुछ ना कुछ difference होता है अपन वैक्तिक विभिन्नता वाला भी एक chapter पढ़े हैं अपने को विभिन्नता के अधार पर बच्चों को अलग नहीं करना है सब को क्या करना है एक साथ बैठा के पढ़ाना है चाहे creative बालक हो या मंद बुद्धी बालक हो सब को कैसे एक साथ बैठा के पढ़ आना है तो भई विभिन्नता एक आदमी के अंदर कौन-कौन से टॉपिक पर विभिन्नता हो सकती रूचियों में जाहिर सी बात है कुछ बच्चों को मैस सचलेगा कुछ को साइंस कुछ को पेंटिंग सीखने में कोई बालक बहुत जल्दी सीखेगा कोई धीरे सीखेगा क चरीत्र में चरीत्र में तो सबके विभिन्नता है जितने लोग है उतने चरीत्र है ठीक है तो इसका ओप्सन होगा क्या डी उप्रोक्त सभी ठीक है वेक्तित विभिन्नता सभी में जो बोल लो सब में आएगा हाना सरवाधिक उप्यूक्त जीवित रहता है कौन बोला है बताइए कौन बोला है डार्विन का जीवात का सिध्धांत ठीक है जो सबसे ज्यादा उप्यूक्त रहेगा वही क्या रहेगा प्रकृती में जिन्दा रहेगा अगर आप अनुकूलन नहीं कर पाए तो निकल होगे भाई ठीक है हो गया तो सरवाधिक उप्यूक्त जो सबसे बेस्ट है वही क्या होगा जिन्दा रहेपाएगा ठीक है बहुत अच्छा कोस्चन आया है अना बालक का विकास किसका परिणाम है पर पढ़ें अपन विकास इक्वल टू क्या होता है अपन पढ़ें न डे इन्टू वाता वरण यह दोनों जब मिल के क्लिक्रिया करते हैं तो बालक का क्या होता है विकास होता है इसको एक बार और अच्छे से देख लेते हैं कोस्चन कराने का यही सबसे बेस्ट फैदा है कि क्या होता है तुरं तुरंत आपका रिविजन भी हो जाता है अब एक बालक है ठीक है अब एक बालक है जो लंबा है ठीक है जो लंबा है अब यह लंबा इसलिए है क्योंकि इसकी मम्मी भी लंबी थी और इसके पापा भी लंबे थे यह किसमें हो गया वनसानुकरम में ठीक है यह उसका इस्ट्रक्चर हो गया लेकिन बालक जिस छेत्र में रह कहता है वह छेत्र पूरे साइंटिस्ट लोग का है ठीक है तो उसके भी ज्यादा बनने के क्या है साइंटिस्ट वैज्ञानिक बनने के ज्यादा है हाना क्यों क्योंकि उसको वातवरण कैसा मिल रहा है साइंटिस्ट का मिल रहा हाला कि इसके मम्मी पापा साइंटिस्ट नही उसमें औल इंडिया से बच्चे आते हैं ठीक है आपका बच्चा भी यहां से गया वहां पढ़ने इस्ट्रक्चर तो आपके सरीर का रहेगा लेकिन उसका नेचर उसका वैभार आपके जैसा नहीं रहेगा क्योंकि अब वह आपके साथ नहीं रहता है आपके वातावरण में नहीं रहता है आप ही के कई रिस्तेदार नौकरी लगे होंगे तो बाहर-बाहर होंगे फोज में तो लोग की लेंग्वेज अलग खान पा न लग बोलने का तरीका अलग ये कैसे डिसाइड हुआ ये वातावरण में तो ये जो विकास है एक तो किस से वनसा नुकरम और तो बालक का विकास किसका परिणाम है जी वनसा नुकरम और वातावरण दोनों की अंता किरिया का अंतर की है मतलब उसके साथ बिहेव करते हैं उसके साथ क्या करते हैं इंट्रेक्ट करते हैं ठीक है बंदर में कित्ते होते हैं अपने आगे या पीछे रहता है ज्यादा रहता है ना अपने जश्ट 24 उनका 24 या कुछ रहता है अपने उपर आलू या कुछ और रहता है तो भीया यह देख ले ना आदमी का 23 रहता है उसके उपर एक क्यान है उसके नीचे एक कौन है पूछ ले पढ़ना भी है इतना बेसिक साइंस तो पढ़े ही होगे क्या ठीक है इसी में 21 जोड़ा गुंड सुत्र अगर नहीं टूट पाता है तो क्याव बिमारी होती है Down syndrome, इसी को ये गुंड सुत्र के नाम से भी बोलते हैं, यह भी आएगा, Down syndrome क्या होता है, वो बच्चे का मानसी कुई कास बहुत धीरे रहेगा, सारीरी कुई कास बहुत धीरे रहेगा, ठीक है, और लगभग सभी बच्चे जो डाउन सिंड्रोम से ग्रसित रहते न सब के चेहरे लगभग एक जैसे ही दिखते हैं ठीक है तारे जमी पर पिच्चर देखे हो अमीर खान जो स्पेशाल स्कूल में पढ़ाता है जिसमें वो मानसिक रूप से कमजोर बच्चे पढ़ते हैं उन्हीं लोग है डाउन सिंड्रो ठीक है यह हो गया समान्य पूर्स में गुर्ण सूत्र होते हैं जबकि समान्य महिला में कौन सा गुर्ण सूत्र होता है भाई डबल एक्स होता है, पूरूस में क्या होता है, एक्स और वाई, पूरूस में गुण सुत्र कौन से होंगे, पूरूस में एक्स और वाई, अव महिला में क्या होगा, हाना, एक्स एक्स, ठीक है, अगर एक्स एक्स मिलते तो क्या पैदा होगी, लड़की पैदा होगी, अगर x y मिलते तो क्या पैदा होगा लड़का पैदा होगा इतना तो सबको पता है तो इसका क्या होगा महिला में double x ठीक लड़का पैदा होने के लिए उत्तरदाई क्रोमो सोंस है कौन से है यह xy है हना यह गलट टाइप हो आ लड़का पैदा कैसे होता भाई जब पुरूस का एक्स हाना और महीला का एक्स मिलेंगे तो क्या पैदा होगा लड़की हाना और जब पुरूस का वाई और महीला का एक्स मिलेंगे तो क्या पैदा होगा लड़का ठीक है तो लड़का के लिए क्या होगा एक्स वाई बहुत important question दूसरे वर्स के अंत तक बच्चे के सब्द भंडार कित्ते हो जाते हैं कई बार बना चुके हैं 100 सब्द हो जाते हैं ठीक है दूसरे वर्स के अंत तक बच्चे का सब्द भंडार कित्ता होता है 100 सब्द होता है ठीक है भासा पढ़ें ना बच्चों की भासा अपन पढ़ाया ना कैसे भासा विकास होता है बच्चों में पढ़ाये की नहीं पढ़ाये भई जब बच्चा पैदा होता है जर्म के समय उसकी भासा क्या रहती है रोना वो हर चीज के लिए क्या करता है खचो नए उसका व्हार कैसे रहता है मूल प्रवित्यों पर अधारी के जो उसको लगेगा वहीं वह करेगा मूल प्रवित्ति जैसा वह है वैसे डिखाएगा भूक लगेगी रोएगा दरद उग हो रोएगा सोसे उठेगा रोह नहीं । पूरी मूल प्रतियों पर प्रवित्ति पर रहेगी और क्या रहेगा उसका रोना रहेगा ठीक है उसके बाद दूसरा तीन से कितत आपका दो से तीन महा का बच्चा दो से तीन महा का बच्चा इसकी भासा क्या रहती है अनुकुंजन क्या रहती है कुछ ही वर्ड नहीं बोलेगा लेकिन मुह से आवाज निकालेगा जैसेजेए चहकना बोलतेपना बच्चा क्या करता है दो से तीन महा का बच्चा लेटा दो पंखे को देख को दरते रहेगा, ठिक है, वो किसी कुछ न कुछ देख के बोलते रहेगा हना उसके राथ में यूपकड़े रहा­एगा उसको हिला हिला के कुछ न कुछ बोलते रहेगा पर कोई भी एक वर्ड नहीं बोलेगा चया के डाव अनुकुंजन दो से टेंडर्टिक है कई बच्चा बहुत जल्दी वो कर लेता है और कई बच्चा ऐसा है कि वो तीन साल तक नहीं बोलता है ठीक है तो छे महा के बच्चा बबलाना इस्टार्ट कर देता है ठीक हैँ वो चहकने जादा आप कुछ ना कुछ व्यांजन और सर्व सर्व बोलेगा वो ठीक है छे माह का बच्चा उसके बाद एक साल का बच्चा जो आपका एक साल का बच्चा है वो दो से तीन सब्द कितना? दो से तीन सब्द मा, पापा, दादा दो तीन सब्द बोलेगा ठीक है? अब एक साल के बाद आपका अठरा माह से चोबिस माह का बच्चा क्या करेगा टैलिपैथिक क्या टैलिपैथिक लेंगवेज बोलेगा मतलब दो तीन सब्दों को वो जोड़ कर बात करेगा जैसे मा, पानी या कुछ भी दो तीन सब्दों को वो जोड़ कर बात करेगा इसको बोलते है टेलिपैथिक लेंग्वेज ठीक है? दो साल का बच्चा ठीक है? दो साल से उपर का बच्चा क्या करेगा? बोल पाएगा ठीक है भासा विकास के लिए सबसे समवेदन सी लवस्था कौन होती है पूर्व बाल लवस्था दो से छे वर्स ठीक है ये पूरा मेरी विजन करा दिया वई दो साल के बच्चे में कितना सब्द भंडार होता है सब ठीक है प्रकृति पोषण विवाद निम ल लिखित में से किस से संबंदित है रेक्चे वाटा वरंडर को प्रकृति अस手न जैसे आप पैदा हुए और पोषण जैसे आपका पोषण कहां से मिलता है जी आपको वाटा अउसमीलते है ना नियूटरिशूंज तो प्रकृति और पोषण का जो इन्टू है वो क्या है अ पारीडीक विकास का छेत्र कहा कहा है बताईए इस इस नायू मंडल होता है मतलब तन्तृत्रीका तंत्र नर्वज सिस्टम तंत्रीका तंत्र क्या होता है जी वो तंत्र जो आपके पूरे सरीर को चलाता है ठीक है आप जो जितनी भी एक्टिवीटी करते हो मतलब आपके सरीर का पूरा वो केबल है तार है जिसमें करेंट दौर रहा है और अब क्या कर रहे हो चल रहे हो जिसका तंत्री का तंत्र काम नहीं करेगा ना ओड भी नहीं पा क्योंकि वो कम्होर हो रहे है जब आप बहुत active होते हो तो nervous system में effect पढ़ता है कुछ क्यों कि वह बहुतrus चार्ज है जो अपन ताकत की गोली यह सब खाते नवा unas system बने क्या करता है active करता है ठीक है paralysis आदमी क्यों नहीं खड़ा हो पाता क्योंकि उसका nervous system क्यों ने लब होता है nervous system nervous system सारीरीक विकास का छेत्र है वैई मासपेशियों की वृध्धी बढ़ता ही है सारीरीक विकास में मासपेशी हना endocrine glands आपका जो ग्रंथिया है वो भी बढ़ता है तो सारीरीक विकास का छेत्र क्या होगा डी उपरोक्त सभी अगर यहां पे तर्क करने की छम होता दे देता तो सारीरीक विकास होता नई वह क्या होता मानसीक विकास होता जितना भी हम दिमाग से काम करते हैं वह है मानसीक विकास और जो हमारा सरीर बढ़ता है वह है सारीरीक विकास व्रिद्ध्य और विकास में बहुत डीपली इसको पढ़ें अपन ठीक है चलिए देखते हैं निम्न लिखित में से कौन सा वनसानुक्रम का नियम है बहुत जबर्दस्त कोस्चन है जी वनसानुक्रम का नियम क्या कहलाता है देखे सीखने का नियम हना ये तो है नहीं प्रयास और टूरूटी का सिध्धान किसका है ठांडाईक का है हना लर्निंग थेोरी किसका है आपका इसकी नर का है इसकी नर थांडाईक का है स्वास्त का कोई नियम होता नहीं वंसा नुक्रम समानता का नियम समानता मतलब आप किसके समान दीखोगे अपने माबाप जैसे दीखोगे न तो इसमें वंसा नुक्रम में क्या मिलता है वो गुण जो आपको अपने पूर्वजों से मिलते हैं मोसली देखना अगर माबापको सुगर है तो बेटे को भी सुगर दोनों समान हो गए माबापको चस्मा लगा है तो बच्चे को भी चस्मा माबापके बाल जल्दी घर जड़ आएंगे तो बच्चे की बाल भी जल्दी जड़ आएंगे तो वनसा नुक्रम का नियाम कौन सा नहीं है अभिप्रेणा नहीं है अभिप्रेणा क्या होता है बाहरी ठाकत है जो आपको उत्तेजित करता है किसी चीज को करने के लिए अभिप्रेणा दो टाइप की होती है आंत्रिक अभिप्रेणा और बाय अभिप्रेणा तो सबसे मोटिवेशन यह बच्चे जिनकी मानसी कायू उनकी काल क्रमी कायू से कम होती है कहलाते हैं लो भाई बहुत जबर्दस कोश्चन मानसी कायू में हाना सी ये से कम होता है तब क्या होगा कैसे होगा देखिए आईक्यू का फॉर्मूला क्या होता है में डिवाइड वाई ये इन्टू हंड्रेड एमे बराबर मेंटल एज मानसी कायू ये बराबर क्रोनिकल एज सारीरी कायू इससे क्या लिकलता है आईक्यू लिकालता है आईक्यू का सबसे पहले प्रयोक किस ने किया था बीने और साइमन ने ये वाला फॉर्मूला किस ने दिया तर्मन ने ठीक है ये आप पूछता है अब ये बोल रहा है जिसकी मानसी कायू उसकी सारीरी कायू से कम होती है हना अब देखते हैं मानसी कायू ले लो आठ सारीरी कायू ले लो दस इंटू सो ठीक है ये कड़ गया ये कड़ गया हना क्या हुआ असी इसका आईक्यू किता या बच्चे का असी तो मेरे दोस्तों आपको पता है नब्बे से 110 आईक्यू का बच्चा क्या कहलाता है समान्य और इससे जो नीचे आएगा वो क्या कहलाएगा मंद बालग और 70 आईक्यू का बच्चा क्या कहलाता है बुद्धी हीन जड़ बुद्धी ठीक है तो जब भई आपकी मानसी कायू सारीरी कायू से कम होगी ना तो आपका दिमाग कम होगा अब मालो आपकी मानसी कायू 10 है और सारीरी कायू 8 है हना तब क्या होगा हना कित्ता होगा ये 4 ये कित्ता होगा 5 ये कित्ते बार में प्रतिभा साली मतलब अच्छा बच्चा माना जाएगा और 140 वाला क्या मानता है क्रियेटिव बालग सबसे टॉप में आते क्रियेटिव बालग ठीक है समझ में आ गया वह वस्था जो की माता के 21 गुण सुत्र जोड़े के अलग ना होने के कारण होती है कहलाती है कौनसी बिमारी? Down syndrome वो जो 21-वा गुण सुत्र अलग होना चीए तो तूटना चीए हना बच्चे का विकास होते समय अगर वो नहीं हुआ तो कौनसी बिमारी होगी? Down syndrome इसमें बच्चे का सारेरिक, मानसीक, बौधिक सब विकास क्या होगा बहुत कम होगा है ना आपके आज पास देखे होंगे आप ऐसे बच्चे ठीक है तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है भाई कौन सी बिमारी होगी डाउन इंड्रोम यह सभी पेपर में पूछ देता है वातावरण वह बाहरी सकती है जो हमें प्रभावीत करती है किसने कहा था रौस ने कहा था रौस ने रौस ने क्या कहा था देख लेते हैं रौस के अनुसार परियावरण एक बाहरी बल है जो हमें प्रभावीत करती है या उन परिष्टिती को संदर्भीत करता है जिसमें एक व्यक्ती रहता है बच्चे के तातकालित वातावरण ने उसके व्यक्तितraszam और बुद्धी को बहुत प्रभावीत किया है ।ठीक है ठीक है अब छोटा अला भाई नसे की आदत में चोर ओरलिक के साथ रहता है तो उसका वातावरण कैसे है दूसीत है तो उसका मानसिक क्या प्रवित्ति क्या होगी दूसीत होगी ना अगर वनसानुकरम से विकास होता कुल हना केवल वनसानुकरम से विकास होता तो जैसा माता पिता वैसे ही बच्चा बन जाता लेकिन बच्चे का सारीरिक विकास तो माता पिता से हो गया लेकिन मांसी कुए में किसका डाएक्ट इंवॉल्मेंट रहता है वाता वरन का ठीक है चलिए आगे देखते हैं विद्यार्थियों में समस्या समाधान योग्यता के पोसंड का महतपूर्ण तरीका है मतलब विद्यार्थियों में समस्या समाधान बढ़ाना है तो क्या करना पड़ेगा बताईए समस्या समाधान का टैलेंट बढ़ाना है वो प्रॉबलम सॉल्व कर सके जल्दी जल्दी तो क्या करना पड़ेगा ठीक है वी मर्सक अभी वित्ती निर्मान को प्रेरक नहीं उन समस्याओं पर बल देना जो उसके लिए वास्तविक है ठीक है ये सहीं लग रहे है अपचारिक तरकणा टकनीक का प्रसिक्षन देना नहीं अपचारिक मतलब फॉर्मल फॉर्मल मतलब काल्पनिक कहां से बच्चा समस्या समाधान करेगा सर्वमान उत्वर दने या सुमकार करने से इंकार करना ये भी गलत है ठीक है तुमको समस्या समाधान करना एक्जाम सॉल्व करना है तो इसलिए यहां क्या करवाया जा रहा है MCQ करवाय जा रहा है ऐसे ही question वहाँ आएंगे उन समस्याओं पर बल देना जो उनके लिए वास्तवीक है समझ में आया जैसी समस्या वहां पे मिलेगी वैसे ही समस्या का क्या करना प्रैक्टिस कराना इसलिए तो भईया साइंस के पेपर में साइंस पढ़के जाते हो क्योंकि साइंस ही पूछेगा साइंस के पेपर में हिंदी पढ़के जाते हो क्या जो वास्तविक समस्या मिलेगी कि उसी का क्या करना है अपने को प्रैक्टिस करना है विमर्शक मतलब विचार विमर्श टाइप का ठीक है आत्म साता नेवं समंजन में मुख्य अंतर है कि बहुत अच्छा कोश्चन है आत्म सातन कि बताईए कि एक वर्ड पढ़े थे कि एसीमलेशन एक वर्ड पढ़े थे कि एसीमलेशन कि अना क्या होता है कि बताईए क्या होता है कि जब तुम लोग पढ़के आते नहीं हो पूरी मेहनत मेर्श ही कराते हो है कि अच्छा मैंने ऐसा पढ़ाया था कि अच्छा कि अच्छा कि नए ग्यान को पुराने ग्यान से जोड़ना कहलाता है आपका एसीमलेशन आत्म सातन और समंजस से कैसे बोलते ठीक है समंजस्य वर्तमान धाचे का उपियोग है junt जबकिि आत्मसात क्या है नए धाचे का निरमान है चलो इसको किलियर कर देता हूं इसमें वर्ड बता देता हूं आपको आत्मसातिकरण, पूर्व ज्ञान से नहे ज्ञान को जोड़ना समायोजन, ज्ञान में परिवर्तित करके वातावरण के साथ तालमेल बिठाना उसके बाद संतुलन, आत्मसातिकरण और समंजस्य के बीच की स्थिति क्या कहलाती है? संतुलन उसके बार आता है इस कीमा इस कीमा में क्या आता है आपका जो दिमाग में इन्फॉर्मेशन है उससे क्या निकलता है एक छवी बनती है ठीक है यह सब किसका है जीन प्याजे का है ठीक है भाईया आप समंजस से किस कैसे बैठाते हो कि मैं जो बोल रहा हूं आप समझ नहीं पा रहे हो आत्म सातन और समंजस में मुख्य अंतर क्या है ठीक है आप लोग ससुराल जाओगे ना तब क्या करोगे समंजस से बिठाओगे ना कि ससुराल को बदल दोगे कि तुम पांच लोग तुम्हारे अनुसार अरजेश्ट करेंगे कि तुम 5 लोग के जनुसार करोगे करोगे हाना क्या किए समंजस से बिठाए बैठाए समंजस स मंजस से क्या है वर्तमान धाचे का उप्यो समझ में आया? भई, वो क्या देखा आपका नए ज्यान को पुराने ज्यान से जोडा, ठीक है? कुत्ते वाली कहानी क्या थी? कि बालक सफेद रंग का कुत्ता देखता है जिसका चार पैर है भोगता है कुछ दिन बाद वा काले कलर का कुत्ता देखता है तो उसके मन में क्या आता है कुत्ता सफेद और काला दोनों हो सकता है ठीक है एक नया ग्यान स्रीजित किया ठीक है लेकिन समंजस्य में क्या होता ह है भी आप समंजस्य अर्जेष्ट करते हो बदलते कुछ नहीं हो ठीक है तो यहां जिस टैप का वो है आत्म सातन नए ग्यान का निर्मान करना और समंजस्य वर्तमान धाचे का उप्योग करना आप खुद वैभारिक जीवन में देखो ना समंजस्य हम कैसे बिठाते हैं हम अ अमनजस से कैसे बिठाते हैं और आत्मसात में नए ज्ञान को पुराणे ज्रमान से जोडओं गे तो कुछ और नया बनेगा अब पहले उसका ग्यान किसका सफेद कुट्टे का अब ज्यान क्या ओग घया हो गया काले कुत्टे कभी हो गया है ठीक है चल लिएластर है इसका आ पेड़ पॉधे जीव जन्तु क्या है ये प्राकृतिक परियावरण रिष्टे नाते संस्कृती समाजीक परियावरण की एक बचपन से परिभासा पड़तिया है मनुस्य जिन सभी चीजों से घिरा हुआ है वो क्या कहलाते है उसका परियावरण परीधन आवरण ठीक है जिन भी चीजों से मनुस्य क्या है घिरा हुआ है वो परियावरण है अपन को पता है कि विकास में किसका कोई भी विकास या बुद्धी में बुद्धी में भी आपके बुद्धी के विकास में भी दो चीजों का योगदान रहता है भई वनसा नुकराम और परियावरण या वातावरण तो भाया आपके विकास को यह पूरी चीजे परभावित करती है ठीक है तो आपके विकास के अंतरगत परियवरण में यह सभी आएंगे अगर आप कस्मीर में रहते हो ना तो आपका सरीर गोरा रहेगा आप थोड़े लंबे रहोगे वहां का जीवन सैली अल मनाते वहां के मकान सडके पूजा इस्थल दूसरे है ठीक है वहां के मकान क्या है आपके लकड़ी वाले रहेंगे हना पूजा इस्थल का सडके क्या है सडके या तो कच्ची रहेगी या पहाड़ी रहेगी पूजा इस्थल में वहां पे क्या है मुस्लिम समुदाय जफार मिलेंगे वही आप साउत में चले जाओ साउत में चले जाओ वहाँ आपको आम का पेड़ा और नारीय। तो उन्लोक पोंगल मनाएंगे उपर वाले इद मनाएंगे सड़क मकान कैसे रहेंगे दम स्वक्ष रहेंगे पक्के बने रहेंगे मतलब एतिहासी टाइब के जादा है उधर तो भाईया यहीं सबसे क्या होता है आपका परियावरण डिसाइड होता है चलिए बालकों की अभीविद्धी एवं विकास में अभीविद्धी सब्द बालकों के व्यक्तित्तों के किस पक्ष से सम्बंदित है अभीविद्धी अभीविद्धी भई बताईजे दो चीज पढ़ें अपन एक होता है और एक होता है अना व्रिद्धी और विकास विकास मतलब आपके दिमाग की छमता का बढ़ना इसका सरीर से कोई मतलब नहीं है आप निर्ने लेते हो आप तर्ग करते हो आप प्रॉबलम सुलजाते हो आप कोई भी दिमाग का जो काम करते हो वो है विकास विकास जन्मलेश से लेके कबर तक वोम टू टोम चलता है ठीक ह और आपका जो सरीर दीख रहा है, जो बढ़ रहा है सरीर, जिसको हम लोग प्रत्यक शुरूप से देखते हैं, उसको बोलते हैं वृद्धी या अभी वृद्धी, तो अभी वृद्धी एवं विकास में अभी वृद्धी सब्द किसका है? सारीरीक है, जबकि आपका जो वि विकास सब्द किसका होगा? मानसीक होगा, यह बहुत अच्छे समय पढ़ाया हूँ वई, चलिए, आगे देख लेते हैं, यह आखरी कोश्चन कर लेते हैं, वे कौन से बाहकारक है जो एक बच्चे को कक्छा में रूची लेने से रोकते हैं, मतलब बच्चे को कक्छा में ध्यान लगाने से रोकेंगे, कौन से बाहकारक है बई, क्या-क्या है ओप्चन? भावना और मनोभाव, संस्कृति और प्रसिक्छान, बच्चे का दिरिष्टिकों, लक्छा और प्रयोजन, कौन से है? सबसे पहले तो बोला कोश्चन को दो बार पढ़ो, पढ़ लिए कार कारक, यहां बोल रहा है, बाहर के कारक, तुम्हारे अंदर के नहीं, भावना और मनोभाव कहा है? बच्चे के अंदर, बच्चे का दिरिष्टिकों, दिरिष्टिकों मतलब उसके किसी भी चीज को देखने की, वही वाला एक्सामपल जो बचपन से देखते हैं, गिलास आ आपका लक्ष आपके दिमाग में सेट है, उसको पूरा कैसे करना है, या रास्ता आपका दिमाग बताएगा, लेकिन संस्कृति आपके जो टीज तेवहार जैसे आप रहते हो, वो है आपकी संस्कृति, जो आपको क्या करती है, सासित करती है, आपको हैंडल करती है, संस्क बस्तर का लड़का एक बस्तर का लड़का जो वहां के कहां से निकलके संस्कृति से निकलके अपने ट्रेडिशनल संस्कृति से निकलके वो रायपूर में प्रीसियस स्कूल में एडमिसन ले देता है ठीक है संस्कृति चेंज हो गई बच्चे को लैंग्विज समझ आएगा अब वहाँ जो भी पढ़ाएंगे, वो किस से पढ़ाएंगे, इंगलिस से पढ़ाएंगे, प्रसिक्षन उसको किस में मिला, इंगलिस में, तो क्या बच्चे को जब वहाँ का कल्चर ही समझ नहीं आ रहा है, और वहाँ की भासा ही समझ नहीं आ रही है, तो क्या वहाँ पढ पाएगा क्या नहीं तो यह कौन से कारक हो गए बाह कारक हो गए ठीक है चलिए आज के लिए इतना ही आगे देखते हैं कल कर दो कर दो